प्राइब इंडिया का जशने रोशन कलेक्शन लाँच हुआ और फुल टाइम टोल लग गया सो ठोल करने में कुछ लोगी धार्मित महावना बहुत जोड से हट हो गई और बहुत साय तर्क उतर दी गए ए वल्लू बता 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 इसे बता लाइफ विरोधी क्या है सुबह उठो सोशल मीटर पे टेंडिंग लड़ाईया देखो अपने मन पसंद की लड़ाई को चुनो जिसके बारे में ओचो भी पता ना हो और कूछ जाओ दूसरों की ट्वीट को एक्सपर्ट बनके आगे बढ के लिगए तो और में ने थे फ़लाणी कंपनी ये फ़लाने आधमी की कमर तों चीन से ना रा जाओ तो चीन की कमर तोड़ो पकिस stem की कमर तोरो मतलब इन शार्ट ये कमर तोड़ एक्सपर्ट होते हैं कमर तोड़ने का तरहीका है बॉयकॉट करने और कुछ भी वहां से ना खरीदने की धरती मैया की कसम खालो अब मेरे ख्याल से इन्नों को कववा जबू काटता होगा अब खाली वक में करें क्या अंताक चिरी थी वो अप तीवी के एंकर खेलने लगे इन्ने तो जहां सोचल मीडिया पर अपने मनपसंद मसाला जिखता है परना बुलाए महमान की तरह बहां शुरू हो जाते हैं और इस बार उनको फैब इंडिया के विग्यापन पे बेनिफिट देखा है तो इन्नों सोचा बेनिफिट कर सकते हैं हुआ यह कि फैब इंडिया ने अपना ने कलेक्शन नांच किया नौक्टूबर और उसका नाम रख रखा जशने रॉशन कम्नी ने टûtीट में क्लिया कर दिया था जे ने क dopeी क्लेक्शन कना और इंडियन क tark suited को कम्मी की ट्रिभू टइप में है वर हमारे गवारे त्रोल्स को था में क्या डिचा अपाई इंडिया और ज अभवाल हो गया और शुरू हो गया बॉइ-कोटट डिया आ अ-और शू ने उने विग्यापन हिंदु दार्म के खिलाफ लगा और उन्होंने शिकायत करें कि इसमें हिंदु अटायर यानि की हिंदु परधान क्यों नहीं पहने हैं जबकि इस विग्यापन में पुरुष और महला उन्हें पुर्टा पैजामा जैकेट साडी स्टोल पहना हुआ था और हुआ एक बात कहने पड़े हैं मिरोद इसलियत मे होता है हर चीज की देतेिलिंग होती है सब WOMAN 2 की ब्रहनती तो हैं पूरा देखा अधिया पड़कें बार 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 देखा वकशस्य नहीं लगाई किसी ने बोलाuse की ट्रडिशनल हिंदू य। नहीं आटायर नहीं אीं और एक विख्यापन विभी और नाट्कियों के घरवाले मजूद नीजी नहीं किसी ने कहां बिंदी नहीं है, बिंदी वालों ने कहां हिंदु एटायर नहीं है, हिंदु एटायर वालों को लगा लब जिहाद है, लब जिहाद वालों ने कहां एकसेप्ट नहीं है, और एकसेप्ट वालों को लगा बॉयकॉट नहीं है, भारती कल्चर के नाम पे लोगों बेचता है यार बहुत महंगा है जातर लोगन दिसके उबर फ्राइज होने की शिकाज ज्यादा की फैब इंडियान की पहुत से बाहर है और ये एक मौका है अपनी बात उसके पहुचाने का आपदा को आउसर में बदल दी सेल लगा दिया करो यार फैब इंडिया अपने कपड़ों को सोर्स करती है गाउंस और 40,000 आर्टीजन और क्राफ्टमें इसको बनाते है यानिके इसने बहुत बड़े नंबर को इंपावर भी किया है और हिंदी की तरह उर्दू भी भारती भाषा है और यह बहुत सारे इंटेलेक्शोल्स की जबानी भाषा भी है और हम लोग भी अपनी रोजमर्या के जिन्गी में तमाम उर्दू शब्दों का इस्तेमाल करती है जशने दिवाज का मतलब था हमारे टरडीशन को सेलिब्रेट करो और यह था फैब इंडिया की नई कलेक्शन का नाम कपनी ने एक लियर किया था कि यह इंडियन ट्रडीशन का सेलिब्रेशन है और दिवाली से इसका कोई लेना देना ने फैब इंडिया ने अपने इस विग्यापन को आपस ले लिया उस विग्यापन का मकसद भी था कि अलग अलग धर्म के लोग एक साथ खुशिया मनाते हैं पर हुआ क्या? बॉइक और तनिश के ट्रेंट शिरू होगा मगर इपना सेंटी क्यों हो रहा है और बाद में तनिश को अपने विग्यापन को आपस लेना था किसी ने शिकायत करी कि वहाँ कोई मूर्ती नहीं थी कोई पंडित नहीं था और किसी ने तो ये भी बोला कि लड़की के घर की साइट से कोई नहीं था कौन ही ये लोग? कहां से आते ही? तुम लोग एड में नाम नहीं दिलवा सकते थे कितने केरिंग लोग हैं अब से विग्यापनों में रूल बनाओ आपको लिखना पड़ेगा लड़की के पापा, लड़की की मम्मी, लड़की के चाचा, लड़की की चाची, भुआ, बच्चे अरे फूपा और जीजा का नाम तो रही गया भाई अब किसी को ये लव जिहाद भी लगा और बाद में इस हद तक पहुँच गए कि कंपनी के इंप्लॉईस को धंकी भी मिने लगे तनिश जैसा ब्रांच जो टाटा की तरफ से आता है पर सोचने वाली बात है कि क्या हमारा धर्म, यानि हिंदू धर्म इतनी तक ही शमटके रहे और इन चीजों से क्या हमारे धर्म को कुछ भी फरक पड़ता है अगर फरक पड़ता होता तिक लंबबे समय तक हमारा धर्म सर्वाइब धी पढ़ता है वाटसब पढ़के बिना सोचे समझे इसको फॉरवर्ट करने वाले लोगों के पास इतना वक्त नहीं है और उनकी पहुत से भी एक आपी बाहर है और जाब हमारा मकसद एक अच्छा मैसेज देना है तो उस पे टिके रेना भी बहुत जरूरी है आप समझें मिस्टर मजनू भाई जनता से जोड़े इन महतपूर मुद्धो पर उन्हों कितनी बार अपनी आवाज उठाई है पर लोगों की नजर में धर्म के जरी अपनी दुकान चुमकाना ज़ादा जरूरी है किससे पहले IT कंपनी Infosys को RSS के पांच जन्रे ने एंटी निशनल बताया था Infosys ने Income Tax Reported बनाया था जिसमें कुछ परेशानी आ रही था अकबार में चपे लेक में कहा गया कि कंपनी जान पूछ कर ऐसा काम कर रही है और Indian economy को destabilize करने के कोशिश कर रही है और ये भी कहा कंपनी नकसल्स, लेक्टिस्ट और तुक्रे तुक्रे गैंग की बदत कर लिए अरे माई क्या बताओ पाब में RSS ने अपने कोई से अलग कर लिया और बोल दिया कि ये लिखने वाले के वेक्टिकर बचार इंपोस इसने अपने क्वालिटी के दम पे बाहर बिजस लिया है और उसने भारत के लिए बहुत इंपोर्टेंट पॉर्ल एक्शेंज भी अर्ट किया है सारा डेमेज करने के बाद पीछे हटने से बहुत कोई ठीक नहीं हो जाती है इससे पहले अगस्त में मंत्री पीउष गोयल ने भारती इंडस्टी को बोला था कि वो नेशर इंटरस के अगेंस में काम कर रही है और टाटा गूर्प को सीधे सीधे बोला क्योंकि उसने को सदकारी नियमों का विरोज किया था और गोयल ने ये भी ताना मारा था कि एक दो बाहर की कंपनी खरीद ली तो क्या उसकी इंपोर्टनस ज्यादा हो गई और देश शित का क्या C.I.I. ने बाद भी इस वीडियो को हटा दिया था और ने टार्का स्टील को भी चैलेंज कि वो कोरिया और जापान में जाके अपने सीधे बेच कर देखाएं उनके इसाब से वहां के लोग अपने देश से प्यार कर चे और इंपोर्टिट स्टील नहीं खरी देगा पर मंतर जी ये भूल गए कि स्टील इंपोर्ट में का सा अगर सरकारों नहीं कुछ कांगी है तो उसके बल पर उनको वोट नामने चाहिए ना कि इन सचीयों के बल पर आंत में हम फिर वही करेंगे जमर बहर करते हैं अपनी मार्केटिंग करेंगे अगर आप कोई वीडियो पसंदाया हो तो इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैन आते रहीं बाई बाई